नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल laxmi farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक और नई वीडियो लेकर आए हैं और आज की इस नई वीडियो में हम आपको धान की ऐसी दो बेहतरीन वैरायटी के बारे में जानकारी देने वाले हैं जो कि सबसे ज़्यादा उत्पादन देने के लिए जानी जाती है। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपको धान की जिन दो वैरायटियों के बारे में जानकारी देने वाले हैं, या भारत की जो सर्वाधिक उत्पादन देने वाली धान की वैरायटियाँ हैं उनमें से एक मानी जाती हैं और कई सालों से किसान भाई इन वैरायटी को लगाना पसंद करते हैं और लगभग सभी एरिया में किसान भाई इस वैरायटी को लगा चुके हैं और इसका रिजल्ट भी काफ़ी बढ़िया और अच्छा देखने को मिलता है। दोस्तों, अगर आप इस वैरायटी के बारे में संपूर्ण जानकारी चाहते हैं तो आज की हमारी इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा और अगर आपको यह वीडियो किसी भी नज़रिए से अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने किसान मित्रों को भी शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि उनका भी फ़ायदा हो जाए, उनके पास भी इस धान की वैरायटी की जानकारी पहुंच जाए, ताकि अगर वो भी अपना धान की फसल को इस बार अच्छे तरीके से करना चाहते हैं, अच्छी वैरायटी का चुनाव करके उसको लगाना चाहते हैं, तो वो भी लगा सके और उन्हें भी अच्छा मुनाफा कमाने का आसानी से मौका मिल सके। आज की इस वीडियो में हम आपको जिस धान की वैरायटी के बारे में जानकारी देने वाले हैं, यह आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छा लाभ कमा कमाने में सहायता करेगी। किसान भाइयों, आज की वीडियो में हम आपको धान की जिन वैरायटियों के बारे में जानकारी देने वाले हैं, ये भारत की सबसे अधिक उत्पादन देने वाली वैरायटियों में से एक मानी जाती है। आज हम इन दोनों वैरायटियों के बारे में एक एक करके जानेंगे, इनकी सारी विशेषताओं के ऊपर चर्चा करेंगे और यह कई समय से किसान भाइयों को काफ़ी बढ़िया और अच्छा उत्पादन निकाल कर देते हुए आ रहे हैं। दोनों वैरायटियों को हम विस्तार रूप से एक एक करके जानने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। तो आज की हमारी जो धान की सबसे पहली वैरायटी है, इसका नाम है किसान भाइयों नाटी मंसूरी। दोस्तों, ये धान की काफ़ी बेहतरीन वैरायटी है जो कि किसान भाइयों को काफ़ी बढ़िया और अच्छा उत्पादन निकाल कर देते हुए आ रही है। इस वैरायटी को हम एक और नाम से भी जानते हैं दोस्तों। इस वैरायटी का जो दूसरा नाम है वो है एम टी यू सत्तर उनतीस। किसान भाइयों, यह वैरायटी मार्केट में आपको आसानी से मिल जाती है। बहुत सारे किसान भाई कमेंट करके वीडियो में ये पूछते हैं कि इस वैरायटी का बीज कहाँ से मिलेगा। किसान भाइयों, बीज आपको दो जगह से मिल सकता है। एक तो ऑनलाइन आप गूगल पर जाकर सर्च कर सकते हैं कि आपको यह पैडी बीज कैसे मिल सकता है, तो बहुत सारी कंपनियां या आपको मार्केट प्लेस पर दिख जाएंगे जो वेबसाइट हैं जो बेच रही हैं। दूसरा, आपके एरिया में जो भी बीज भंडार की दुकानें हैं वहाँ पर आप जाकर इस वैरायटी के बारे में पूछिए, जहाँ पर बड़े बीज की भंडार जो दुकान, जहाँ पर लगभग बहुत सारी वैरायटियाँ अब मिलती हैं धान की, तो वहाँ पर आपको ज़रूर यह वैरायटी मिल जाएगी और वहाँ पर आपको ये एकदम रीजनेबल रेट में मिल जाएगी, बहुत महंगी भी नहीं देखने को मिलेगी और आपको अच्छी क्वालिटी के लिए देखने को बीज मिल जाएगा और अच्छी कंपनी का। किसान भाइयों, अगर हम बात करें कि यह वैरायटी किस कंपनी की काफ़ी बेहतरीन होती है, तो दो कंपनियों का नाम याद रख लीजिए। एक है माइको सीड्स, जिसकी ये आती है स्वर्णा नाम से, काफ़ी बढ़िया और अच्छी यह मानी जाती है वैरायटी और काफ़ी बढ़िया और अच्छी कंपनी भी है।
दूसरी कंपनी है किसान भाइयों पान सीड, वो भी इस वैरायटी को बेचती है मार्केट में, जिसे हम कह रहे हैं नाटी मंसूरी। इसका जो नंबर है वो है एम टी यू सत्तर उनतीस। काफ़ी बढ़िया यह दोनों कंपनियां हैं जो इस वैरायटी को बेचती हैं। अब चलिए बात करते हैं इस वैरायटी की विशेषताओं के बारे में। तो किसान भाइयों, यह जो वैरायटी है नाटी मंसूरी, वह मंसूरी प्रजाति की एक वैरायटी है जो कि लगभग 140 से लगभग 150 दिन के आसपास पककर तैयार हो जाती है। यह एक लेट ड्यूरेशन वाली वैरायटी है जो लगभग पूरा पूरा चार से पाँच महीने का समय लेती है। किसान भाइयों, यह जो वैरायटी है उसको आप लगभग सभी राज्यों में लगा सकते हैं। जैसे कि आप चाहें तो इसको साउथ इंडिया के जो राज्य हैं जैसे कि कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, इन सभी राज्यों में, तमाम राज्यों में आप लगा सकते हैं। और हमारे जो नॉर्थ इंडिया के राज्य हैं जैसे कि मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब, छत्तीसगढ़, उसके बाद झारखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, इन सभी राज्यों में भी आप इस वैरायटी की बुआई कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस वैरायटी के अगर आप लगाना चाहते हैं तो एक एकड़ खेत के लिए लगभग आपको छः से सात किलोग्राम बीज लेकर इसकी बेरन डालना होगा। इसकी बेरन किसान भाइयों आप एक मई से लेकर लगभग बीस मई पच्चीस मई तक डाल सकते हैं। अगर आप मई के महीने में इसी बेरन डालकर और वैसे ही आपकी बेरन तैयार हो जाए उसके बाद रोपाई कर देंगे तो आपकी यह जो फसल है वह समय पर तैयार हो जाएगी और उसके बाद आप, आप जो नेक्स्ट फसल लगाना चाहते हैं उसको आप लगा सकते हैं। किसान भाइयों, यह जो वैरायटी है नाटी मंसूरी, यह लगभग 140 से 150 दिन के आसपास पककर तैयार होती है, काफ़ी बढ़िया और अच्छा उत्पादन निकाल कर देती है। इसके अंदर कल्लों की संख्या के बारे में बात करें तो लगभग आपको 20 से 25 कल्ले प्रति पौधा देखने को मिल जाते हैं। पौधे की लंबाई भी लगभग 100 से 105 सेंटीमीटर तक देखने को मिलती है। इसके अलावा इसका जो तना होता है वो काफ़ी मजबूत होता है, जिससे खराब मौसम पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। इसके अलावा इस वैरायटी में रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी बढ़िया और अच्छी होती है। उत्पादन के बारे में बात करें तो किसान भाइयों, यह वैरायटी आपको 32 से 35 कुंटल प्रति एकड़ का उत्पादन निकाल कर देती है। किसी किसी क्षेत्र में किसान भाई इस वैरायटी ने और भी ज़्यादा उत्पादन निकाल कर दिया है। इसका जो चावल होता है वो हल्का सा मोटा होता है और किसान भाइयों मीडियम बोल्ड साइज़ का होता है। खाने में काफ़ी बढ़िया और अच्छा होता है और किसान भाई ज़्यादातर इस वैरायटी को लगाकर बेचना पसंद करते हैं क्योंकि उन्हें इस वैरायटी का उत्पादन काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है और साथ ही साथ मार्केट में रेट भी मिल जाता है। जितना ज़्यादा उत्पादन रहेगा उतना ज़्यादा उन्हें मुनाफा कमाने का मौका मिलता है। तो अगर आप अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हैं धान की खेती से तो आप इस वैरायटी को ज़रूर लगाएँ। किसान भाइयों, आज की हमारी जो धान की दूसरी वैरायटी है इसका नाम है सांभा मंसूरी। धान की इस वैरायटी को हम एक और नाम से भी जानते हैं बी बी टी बावन जीरो चार। ये भी काफ़ी बढ़िया और अच्छी धान की वैरायटी है जो किसान भाइयों को कई सालों से काफ़ी बेहतरीन उत्पादन निकाल कर देते हुए आ रही है। हमारे एरिया में किसान भाई इस वैरायटी को सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में लगाना पसंद करते हैं और वे किसान भाई जो अपने स्वयं खाने के लिए लगाना चाहते हैं। किसान भाइयों, अगर आप धान की ऐसी वैरायटी को ढूंढ रहे हैं जो कि पैदावार में नंबर एक हो, खाने में स्वादिष्ट हो, चावल भी काफ़ी बढ़िया हो, हल्का सा मीडियम बोल्ड साइज़ का हो, यानी कि हल्का सा ये किसान भाइयों महीन होता है। नाटी मंसूरी की तुलना में इसका जो चावल होता है या जो धान होता है वो थोड़ा सा महीन होता है और लंबा होता है।
तो अगर आप ऐसी वैरायटी को ढूंढ रहे हैं तो ये आपके लिए बेस्ट है, जो कि पैदावार में भी नंबर एक है, महीन भी है और इसका चावल लंबा भी होता है, खाने में भी स्वादिष्ट होती है, रोग प्रतिरोधक क्षमता भी इसकी काफ़ी बढ़िया है। और किसान भाइयों, सिंचाई भी आपको बहुत ज़्यादा करने की आवश्यकता नहीं होती, लगभग दो से तीन सिंचाई के अंदर यह वैरायटी तैयार हो जाती है। और इस वैरायटी को आप लगभग सभी राज्यों में लगा सकते हैं। साथ ही साथ पैदावार भी काफ़ी बढ़िया है और कल्लों का फुटाव भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है। प्रति पौधा आपको 22 से 25 कल्ले, 27 कल्ले, 28 कल्ले तक, तक देखने को मिल जाते हैं। इस वैरायटी की बुआई आप उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, वेस्ट बंगाल, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश सभी राज्यों में कर सकते हैं, केरल में भी कर सकते हैं, वहाँ पर भी काफ़ी बढ़िया और अच्छा उत्पादन निकाल कर देते हुए आ रही है। दोस्तों, अगर आप भी ऐसी वैरायटी को ढूंढ रहे हैं और लगाना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेस्ट रहेगी, जो कि आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छा उत्पादन निकाल कर देती है। इसकी जो उत्पादन क्षमता है वह 28 से 30 कुंटल, 32 कुंटल प्रति एकड़ की होती है और इसका रेट भी काफ़ी बढ़िया और अच्छा देखने को मिलता है और ये खाने के लिए काफ़ी लाजवाब होती है। जो भी किसान भाई अपने स्वयं खाने के लिए धान की वैरायटी को लगाना चाहते हैं, जो उनको अच्छी पैदावार निकाल कर दे, उनके लिए यह वैरायटी बेस्ट है। आप इस वैरायटी को लगाएं, इसमें बीमारी भी नहीं लगती है। और इस वैरायटी में आपको एक बात और देखने को मिलती है कि इसका तना जो होता है वो काफ़ी मजबूत होता है, यानी कि कल्ले काफ़ी बढ़िया और मजबूत होते हैं, जिससे कि ख़राब मौसम पर भी इस वैरायटी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता, यानी कि ख़राब मौसम होने पर भी इस वैरायटी को कोई दिक्कत नहीं आती है। ये आपको बढ़िया और अच्छा उत्पादन निकाल कर देती है। किसान भाइयों, अगर आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।